तुआ चूँए है तो हैСयक्भी वश्टु का अबहासी प्रतिवीम किस दर्पड में बनता है तो इसका रईट एंसरहोगा समतल दर्पड में ही वास्तवीक वश्टु का अभासी प्रतिवीम बनता है ठीक है दूसरा क्योशन है वास्तविक वस्तु का हमेशा सिधा प्रतिवीम किस में बनता है तो वास्तविक वस्तु का हमेशा सिधा प्रतिवीम जो होता है वो सम्तल उत्तल में बनता है इसका राइट एंसर होगा सम्तल उत्तल तिसरा क्योशन है वास्तवीक प्रतिवीम की प्रक्रती कैसी होती है तो एक बात याद रखना वास्तवीक प्रतिवीम की जो प्रक्रती होती है वो हमेशा उल्टा होती है ठीक है इसका राइट एंसर उल्टा चोथा केसन है वस्तु से छोटा प्रतिबीम कीज दरपड में बनता है इसमें चार अपसन दिया है उत्तल दरपड आउतल दरपड समतल दरपड और चोथा अपसन है उत्तल दरपड और आउतल दरपड तो इसका रैट एंसर है डी उत्तल दरपड और आउतल दरपड में वस् पांचो केसन है प्रकास के प्रावर्तन के नियम के नियुसा है तो जानते ही है प्रकास का प्रावर्तन कहता है कि आपतन कोड प्रावर्तन कोड के बराबर होना चाहिए तो इसमें से राइट एंसर होगा भी आपतन कोड जो होता है प्रावर्तन कोड के हमेशा बराबर होता ह यही प्रकास का नियाम है. ठीक है, इसका right answer बी है. छटा custom है, शमतल दर्पाण द्वारबना प्रतिपीम हमेशा सिधा और अभासी होता है, इसका right answer है सिधा और अभासी. साथवा custom है, आag में प्रवेश करने वाले प्रकास के मात्रा को नियंतरित कौन करता है? तो आँख में प्रवेश करने वाले प्रकास को नियंत्रित करने वाला है परितारिका परितारिका को एरेज भी बोला जाता है जो की आँख में जो प्रवेश करने वाला जो प्रकास जो होता है उसको नियंत्रित करता है इसका राइट एंसर है ए परितारिका आठो के सन है सूरियोदा और सूरियास्त के समय सूरिया कैसा दिखता है तो देखो सूरियोदा के समय या भी सूरियास्त के समय सूरिया हमेशा चप्टा दिखाई देता है इसका राइट एंसर है डी चप्टा नवा किसन है यदि दरपण में बना प्रतवीम हमेशा सीधा अकार में वस्तु के बराबर तो वह कौन सा दरपण होगा तो यदि दरपण में बना प्रतवीम हमेशा सीधा होता है अकार में वस्तु के बराबर होता है तो वह दरपण हमेशा समतल दरपण होता है अर्धात इसका रेट एंसर सम्तल दरपण है इसका एंसर है C सम्तल दरपण दसो किसन सम्तल दरपण के द्वारा बना प्रतवीम होता है तो सम्तल दरपण के द्वारा जो भी प्रतवीम बनता है वह कालपनिक होता है इसका right answer भी कालपनिक होता है समतल दरपन के द्वारा बना प्रतिभीम कालपनिक होता है ग्यारो किसन है नीमने में से कौन सा पदार्था लेंस के लिए प्रविक्त नहीं किया जा सकता तो लेंस के लिए प्रविक्त नहीं किया जा सकता वहा पदार्थ है मिट्टी बाकि अन्य पदार्थों को लेंस में प्रविक्त कर सकते हैं इसमें मिट्टी को ही लेंस में प्रविक्त नहीं किया जा सकता इसका राइट एंसर है मिट्टी 12 किसान उत्तल लेंस की छमता होती है तो उत्तल लेंस की छमता हमेशा धनात्मक होती है उत्तल लेंस की छम्ता धनात्मक होती है इसका राइट एंसर धनात्मक होगा फिर तेरवा किसान लेंस की छम्ता का एसाई मात्रक होता है तो लेंस की छम्ता का एसाई मात्रक होता है डायप्टर इसका राइट एंसर डायप्टर होगा चौदा केसन है पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है इसका क्या करण है तो पानी से भरी बाल्टी की गहराई जो होती है वो कम दिखती है इसका में कारण है अपवर्तन अपवर्तन के कारण ही पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखाई देती है ठीक है इसका र में कारण जो होता है वह अपवर्थन के कारण होता है इसका रेट इंसर अपवर्थन होगा सोलवा केसन है दरपण की चोड़ाई को दरपण का खालिस्थान कहा जाता है तो दरपण की चोड़ाई को याद रखना दोस्तो दरपण का द्वारक कहा जाता है तो याद रखना फ्रेंड्स, सोलर कुकर में हमेशा ओतल दर्पन का ही उप्योग किया जाता है, ठीक है, तो इसका रैट एंसर होगा ओतल दर्पन अठारो के सन है, रोग्यों के नाख, कान, गले, आदी की जाज के लिए डाक्टर किस दर्पन का प्रयोग करते हैं, तो इसको आप लोग अच्छा से याद रखना, जो भी डाक्टर जो होते हैं, रोग्यों के नाख, कान, गले, आदी को जाजने के लिए हमेशा ओतल दर्पन का ही उपयोग करता है इसका राइट एंसर होगा अवतल दरपाण 19 के सन है हीरा का अपरतनांग खाली स्थान होता है तो हीरा का जो अपरतनांग जो होता है वो 2.42 होता है याद रखना फ्रेंट से हीरा का अपरतनांग 2.42 होता है 20 वा केसन है मोटर गाड़ी के चालाग के सामने खाली स्थान दरपन लगा रहता है मोटर गाड़ी के सामने में जो दरपन लगा रहता है वहाँ उत्तल दरपन होता है ठीक है मोटर गाड़ी के चालाग के सामने जो दरपन लगा रहता है वह उत्तल दरपण होता है तो इसका राइट एंसर होगा उत्तल यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक करना ना भुलिए और नए यूजर हो तो आप लोग मेरे चैनल को अवस सही सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं ऐसे वीडियो बनाता रहूंगा जिससे आप लोग को नोटिविकेशन सबसे पहले मिले थ्यांकू क्रेंड्स थ्यांकू भर वाचिंग दिस वीडियो